अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स GK प्रिपरेशंस में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी पाकिस्तान अफेयर्स सीरीज़ जो है वो चल रही है, तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि हम PPSC, FPSc या कोई भी इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन जो जनरल एबिलिटी का टेस्ट लेती है उसकी तैयारी करवाते हैं। ठीक है, अकॉर्डिंग टू सिलेबस होती है, टू दी पॉइंट होती है, स्मार्ट लेक्चर्स के ज़रिए होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। जैसा कि आपको मालूम है कि हम पाकिस्तान सीरीज़ जो है वो पढ़ रहे हैं पाकिस्तान अफेयर्स में। ठीक है, तो इसमें आज जो हमने पढ़ना है वो है minto morley reforms. थोड़ा सा मैं आपको इसका बैकग्राउंड और काजेज़ बता देता हूँ कि जब 1906 में तनसीख़ बंगाल हुई ना, एनलमेंट ऑफ बंगाल, उसके बाद जो है आपको पता है कि लॉर्ड मिंटो थे, उन्होंने क्या किया था, एक एक्ट अपनी जो रिफॉर्म्स बना के ना वो भेजी थी ब्रिटिश काउंसिल को, ठीक है, बरतानिया में। तो बरतानिया ने उसके ऊपर काम किया और काम करने के बाद उन्होंने एक एक्ट पास किया जिसे इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 कहते हैं। इसी को हम minto morley reforms भी कहते हैं। मिंटो जो था, मिंटो ये मिंटो टू है, ठीक है ना, लॉर्ड मिंटो टू, ये याद रखना है। लॉर्ड मिंटो टू ये था उस वक़्त वाइसराय ऑफ इंडिया, और मार्ले जो था ये secretary of state for India था। आप इसे मिनिस्टर भी कह सकते हैं कि जितने भी कवानीन बनते थे उनको इम्प्लीमेंटेशन उनकी जो थी वो कौन करवाता था, लॉर्ड मार्ले। कब? 1909 में। ठीक है जी, तो ये थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड था। इसके बाद हम देख लेते हैं की पॉइंट्स क्या थे। तो जो ये रिफॉर्म्स हुई ना, आपको पता है कि मुसलमानों ने डिमांड किया था सेपरेट इलेक्टोरेट, और जजेस जो थे वो नहीं थे मुसलमानों के। तो इस हवाले से हम ये देखते हैं कि की पॉइंट्स क्या थे। सबसे पहले इन्होंने क्या किया कि लेजिस्लेटिव काउंसिल थी ना, जो कानून साज असम्बली, उसकी तादाद पहले सोलह थी, इन्होंने सोलह से बढ़ा के कितनी कर दी, साठ, और ये बहुत ज़्यादा कर दी, ठीक है ना। मतलब वक्त का तकाजा था, इतनी करनी चाहिए थी, पहले कम लोग थे फिर ज़्यादा आ गए। ज़्यादा आने से फ़ायदा ये हुआ कि यहाँ पे इंडियन लोगों को भी जो है ना शामिल किया गया, पहले तो सारी ब्रिटन होते थे ना। उसके बाद इन्होंने क्या किया, नंबर ऑफ़ प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव, अच्छा ये तो थी फेडरल वाली जैसे होती है ना। उसके बाद इन्होंने जो सूबाई लेजिस्लेटिव थी ना उससे भी इंक्रीज़ कर दिया, ठीक है। उसमें इन्होंने क्या किया, साठ सीटें जो हैं वो कर दी बंगाल, मद्रास और मुंबई के लिए, ठीक है, और चौंतीस सीटें जो थी वो बाकी प्रोविंसेस के लिए की गई थी, ठीक है जी। ये थोड़ी सी मैं सेटिंग कर लूँ।
अच्छा नंबर थ्री पे क्या हुआ कि सेपरेट इलेक्टोरेट जो था ना वो मुसलमानों को मिल गया। मुसलमानों की डिमांड थी कि हमें जो है ना सेपरेट जो है इलेक्टोरेट दिया जाए, मतलब इलेक्शंस में हमारी भी सीट्स को जो है ना रिज़र्व किया जाए, तो ये भी मुसलमानों को मिल गई। उसके बाद अथॉरिटीज़ जो थी मुस्लिम मेंबर्स की लेजिस्लेटिव में, ठीक है ना, उससे भी बढ़ा दिया। मतलब उनके इख्तियारात जो थे ना लेजिस्लेटिव काउंसिल के, लेजिस्लेटिव काउंसिल फेडरल लेवल पे काम करती थी और इसके जो इख्तियारात थे ना उन्हें बढ़ा दिया था, ठीक है। क्या कौन कौन से इख्तियारात बढ़ाए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एमसीक्यू के हवाले से। एक तो बजट के इख्तियारात थे कि वो अपनी मर्ज़ी से डेवलप कर सकते थे और उसके अंदर अमेंडमेंट्स जो थी वो भी कर सकते थे। कौन कर सकते थे? लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है कि किन दो अख्तियारात जो, कौन से दो अख्तियारात जो हैं वो minto morley रिफॉर्म के थ्रू लेजिस्लेटिव काउंसिल को ज़्यादा दिए गए थे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। आपको ये वाली डेट्स जो हैं वो hundred percent as it is जो है ना वो पता होनी चाहिए ये चीज़ें, ठीक है। मतलब पूछा जा सकता है कि minto morley रिफॉर्म्स जो थी इनमें मिंटो कौन था और मार्ले कौन था, और मिंटो टू है ये याद रखिएगा कौन है, मिंटो टू। ये भी पूछा जाता है कि मिंटो टू था, minto morley रिफॉर्म में मिंटो वन था, फोर था या फाइव था या थ्री था, ठीक है ना। तीन चार मिंटो आए हैं लॉर्ड मिंटो, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए मिंटो टू था। उसके बाद आगे देख लेते हैं जी कि जो मुसलमानों ने डिमांड किया था ना, क्या डिमांड किया था, जजेस। आपको पता है कि तकसीम बंगाल के वक़्त मुस्लिम्स के जो अपने जजेस थे वो थे ही नहीं, तो एक शर्त वहाँ पे भी मंजूर हुई थी जो मैंने अपने पिछले वीडियो लेक्चर में बयान की है कि ढाका के अंदर जो है ना वो मुस्लिम कोर्ट्स बनाई जाएंगी और मुस्लिम जजेस जो हैं वो आएंगे। तो इन्होंने इसे बरकरार रखा, बल्कि इसे मज़ीद जो है ना फैला दिया, ज़्यादा कर दिया जजेस की तादाद को। अब ये तादाद कितनी की है ये मुझे आपने बताना है, ठीक है जी। अच्छा, ये भी मुसलमानों की बात मान ली। उसके बाद आप देख लेते हैं कि हम इसके रिएक्शंस जो थे वो क्या थे minto morley के ऊपर। सबसे पहले तो था मुस्लिम लीग जो थी ना, मुस्लिम लीग, ये एल ए टी बन गया, अच्छा खैर, मुस्लिम लीग जो थी उसने इसे बड़ा सपोर्ट किया, उन्होंने मान लिया, चूँकि ये मुसलमानों की फेवर में था तो ज़ाहिर है मुस्लिम लीग ने तो मानना ही था। उसके साथ साथ एक हिंदू रहनुमा था एस पी सिन्हा, ठीक है ना। एस पी सिन्हा ने भी इसे जो है ना एक्सेप्ट किया minto morley reform को। आपसे पूछा जा सकता है कि minto morley reform को किसने, कौन कौन से लोगों ने एक्सेप्ट किया, तो उसमें तीन नाम कोई और होने के साथ साथ एस पी सिन्हा भी हो सकते हैं। तो आप ये कहेंगे कि जी इसने भी एक्सेप्ट किया था और ये वाहिद हिंदू रहनुमा था जिसने minto morley reforms को एक्सेप्ट किया था, ठीक है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की जो लंदन ब्रांच है उसने भी इसे एक्सेप्ट किया। एक तो मुस्लिम लीग थी, एक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी। इसकी लंदन ब्रांच जो थी ना ये उन्नीस सौ छः में बनी थी। कब बनी थी? 1906 में, सॉरी छः में, ठीक है। तो इसे जो है ना इनकी लंदन वाली जो ब्रांच थी उसने भी एक्सेप्ट किया मिंटे मार्ले, minto morley reforms को। उसके बाद जो हिंदू महासभा, ये तहरीक थी या ये इनकी जो पार्टी थी ना, ये बहुत ख़िलाफ़ थी। ये तो कहते थे कि मुसलमान जो हैं वो इंडिया में होने ही नहीं चाहिए, इन्हें मार दें या यहाँ से निकाल दें, ठीक है। तो इन्होंने इसके ऊपर बड़ा रिएक्शन दिया कि minto morley reforms जो हैं वो बिल्कुल गलत हैं। लेकिन ये ब-, अलग बात है कि ये सुनी ना गई और इनकी इम्प्लीमेंटेशन जाके 1909 में हो गई। और इम्प्लीमेंटेशन किसने करवाई थी ये मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, ठीक है ना। चले मैं ही बता देता हूँ कि जो मार्ले थे ना, मार्ले स्टेट ऑफ सेक्रेटरी थे इंडियन, इन्होंने इसकी इम्प्लीमेंटेशन करवाई थी, ठीक है। उसके बाद एक छोटा सा टॉपिक हमने यहाँ पे ऐड किया है, Cawnpur mosque tragedy, जिसे हम खानपुर भी बोल जाते हैं अक्सर ना। ये कान है, C A W N P U R, Cawnpur mosque tragedy. ये क्या हुई, थोड़ी सा आपको इसकी, अ, हिस्ट्री बता देता हूँ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी ना, उन्होंने डिमोलिश किया एक मस्जिद को, कब? 1913 में। 1913 में एक मस्जिद को डिमोलिश किया, मतलब गिराना शुरू किया। कहाँ पे? यूपी, यूपी इंडिया की एक स्टेट है, वहाँ पे इन्होंने इस मस्जिद को गिराना शुरू किया, ठीक है। उसके बाद जब मुसलमानों का ज़ाहिर बात है कि एक रिएक्शन तो आना था कि एक बहुत बड़ी मस्जिद थी जिसे गिराना शुरू कर दिया। और आगे, अ, मेन वजह क्या थी कि जो इन्होंने दी ना ब्रिटिश ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, इन्होंने कहा जी कि हमने रोड बनाना है, ठीक है। ये बिलफर्ज एक रोड है ना, इस साइड पे मस्जिद है, इस साइड पे बिल्कुल सामने एक टेंपल था, ठीक है, हिंदुओं का जो होता है ना टेंपल, वो था। अच्छा, जो मस्जिद का यहाँ पे वज़ू खाना था ना, इस तरह से ये इन्होंने, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इससे जो है ना गिराना शुरू कर दिया। और इन्होंने रीज़न दी कि ये जो वज़ू खाना है ये मस्जिद का हिस्सा नहीं है, जबकि टेंपल जो है वो तो पूरे का पूरा ही जो है ना एक मुक़द्दस इमारत है, तो मस्जिद का वज़ू खाना गिरा देते हैं। इसके ऊपर मुस्लिम्स ने जो है बड़ा रिएक्शन दिया। इस रिएक्शन के सिलसिले में, इसी रिएक्शन के रिएक्शन में 133 लोग जो थे वो किल हुए, मारे गए या शहीद हो गए। ज़ाहिर बात है उसमें मुस्लिम्स भी थे और इनके साथ लड़ने वाले जो थे वो भी होंगे शामिल, ठीक है ना। तो टोटल कितने लोग थे?
एक सौ तैंतीस। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि Cawnpur mosque tragedy में कितने, कितनी अमवात हुई थी, तो आपको ये याद होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद लॉर्ड हार्डिंग जो थे वो आए, उन्होंने उन्होंने जब उन्हें पता चला कि हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं कानपुर में, तो उन्होंने फ़ैसला किया कि मैं चलें विज़िट करता हूँ। वो आए कब? अक्टूबर चौदह उन्नीस सौ तेरह में। अक्टूबर चौदह उन्नीस सौ तेरह में वो आए कानपुर में, और उन्होंने कोशिश की मुसलमानों को ठंडा करने की, उन्हें तसल्ली देने की कि आप जो है ना रुक जाएं, हम इसका कुछ करते हैं, मतलब इस तरह की कोई उसने वादे वगैरह किए थे। बाद में इसका क्या हुआ, खैर उससे हमें जो है ना उसमें उस गहराई में जाने की हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यही चीज़ें अगर आप याद कर लेंगे ना तो बहुत उम्मीद है, बड़ी उम्मीद है कि आपकी इंशाल्लाह टेस्ट जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तैयारी करें, टाइम दें, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिए। स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।